Hello guys, welcome back to my channel. Now आज हम लोग बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक करने वाले हैं, that is URL optimization. जो ये पर्टिकुलर जो ट्यूटोरियल है ये SEO के पार्ट में आएगा। तो यहाँ पे ऐसे तो हम लोगों ने बहुत सारे ऑन पेज के पैरामीटर बताए हुए हैं, लेकिन this is one of the important parameter to rank your website. अब ऐसे कौन से कौन से पॉइंट्स हैं वो हमें कंसिडर करना है बिफोर स्ट्रक्चरिंग द URL, वो हम लोग देखने वाले हैं। Okay, so let's start with the points. तो सबसे पहला पॉइंट क्या है? So it says important keywords at the beginning. तो जब कभी भी हम लोग हमारा URL Structure करते हैं, वहां पे हम लोगों ने हमारे कीवर्ड्स ऐड ऑन करने बहुत जरूरी है। बट सर किस तरीके से? तो इस चीज के लिए मैं जा रहा हूँ गूगल के ऊपर और एक कीवर्ड सर्च करते हैं हम लोग यहाँ पर। So let's get into Google and let's try and search for a keyword. तो मैंने यहाँ पे एक कीवर्ड सर्च किया, digital marketing courses in Pimpri Chinchwad. तो जैसे ही मैंने यहाँ पे कोई पर्टिकुलर कीवर्ड सर्च किया, नीचे में अगर आप देखोगे, so this is our website. ये हमारी वेबसाइट है जो नंबर वन पे रैंक हुई है। ओके, अब इसका URL Structure एक बार देख लेंगे, ये किस तरीके से URL हम लोगों ने यहाँ पे डाली हुई है। हालांकि this one is the snippet, ये से क्या बोलते हैं, this is Google snippet. Okay, अब ये पर्टिकुलर स्नाइपेट को हम लोग क्लिक करेंगे तो ऊपर में हमें हमारे जो पर्टिकुलर URL है वो दिखने वाली है। Let's try and understand this URL first of all. तो यहाँ पे आप अगर देखोगे तो हमारा जो इम्पोर्टेंट कीवर्ड है वो हमने यहाँ पे ऐड ऑन किया हुआ है। तो जैसे कि हमारा पहला पॉइंट ये बोल रहा था, important keywords at the beginning, वो हम लोगों ने यहाँ पे लिख लिया है। Now second, let's get into the second platform. तो सर दूसरा क्या है, दूसरा कौन सा ऐसा पॉइंट है जो कंसिडर करना है? नो रिपीटेशन। नो रिपीटेशन का मतलब है अगर आप को, कोई भी पर्टिकुलर कीवर्ड यूज कर रहे हैं, उसमें छोटे-छोटे वर्ड्स होते हैं, जैसे कि SEO courses in Pune for example. तो SEO आपको बार-बार यूज नहीं करना है, एक बार आपने SEO यूज कर लिया, इनफ है हमारे लिए। Then we talk about not necessarily identical to the page title. अब हमारा जो पेज टाइटल होता है, जो मेटा टाइटल होता है, आप लोगों को ऑलरेडी मेटा टाइटल पता है, लेकिन let me get back to the meta title as well, जहां पे हम लोग ये देखेंगे कि ये पर्टिकुलर URL का, लुक एट दिस, ये टाइटल है मेटा टाइटल। अब मेटा टाइटल यहाँ पे तो सर आपने कीवर्ड ही लिखा हुआ है, इसके अलावा कुछ होता है मेटा टाइटल? तो हाँ, मेटा टाइटल जो होता है वो आप आपका कीवर्ड लिख सकते हो, सामने में आप बेस्ट लिख सकते हो, टॉप लिख सकते हो, और जनरली इसके सामने क्या होता है कि कीवर्ड डाल दिया, कीवर्ड डाल दिया, बार डाल दिया और सामने में आपने आपका ब्रांड का नाम डाल दिया। तो फॉर एग्जांपल मैं यहाँ पे डाल रहा हूँ मिलिंद मोरे, क्योंकि ये मेरी साइट है। ओके, तो मैंने यहाँ पे डाल दिया। तो इस तरीके से मेटा टाइटल जनरली होता है और इसके सामने आप एक्सटेंशंस लगा सकते हो। तो ये सेम के सेम यूज नहीं करना है, ये, ये पॉइंट पर्टिकुलरली बोल रहा है। Look at it, this one, third one. Fourth point क्या है? अननेसेसरी URL पैरामीटर्स। जब आप URL Structure करोगे तो यहाँ पे क्वेश्चन मार्क एंड परसेंटेज ऐसा कोई भी न्यूमेरिकल लेटर या फिर सिंबल नहीं डालना है। क्यों? इसके वजह से यहाँ पे गूगल को स्ट्रक्चर नहीं समझता है। तो गूगल क्या बोलता है कि आप सिंपल काम कीजिए कि आपके URL में हाइफन्स यूज कीजिए। क्या यूज कीजिए? हाइफन्स यूज कीजिए। तो चलो देखते हैं हाइफन्स कैसे होते हैं। Look at this, look at this, look at this, look at this. So एक जो डैश है बीच में, these are called as hyphens. Sir underscore use करें क्या? नो, अंडरस्कोर भी यूज नहीं करना है। बहुत सिंपल तरीके से आप लोगों को हाइफन्स मतलब डैश यूज करनी है। मैं आपको एक बार दिखा भी देता हूँ so that it would be easy for you to understand. Okay, तो जैसे कि आपकी कोई URL है, तो मेरी यहाँ पे URL है, लेट्स सपोज ये टॉप लेवल डोमेन है M O R E Y dot in forward slash, और अभी आपने यहाँ पे बनाया है डिजिटल, ओके, यहाँ पे आएगा हाइफन मार्केटिंग, ओके, यहाँ पे मैं लिख रहा हूँ मार्केटिंग, फिर से हाइफन कोर्सेस, अगर कंपनी है या फिर कोई भी है, Pune, right, this should be the URL structure. बहुत सिंपल है। ओके, सो अब बारी आई sir what is the other point that needs to be considered. तो उसके लिए मैं फिर से जा रहा हूँ पॉइंट्स के ऊपर। Let's get into the points, let's try and understand this. Then हम लोग बात करने वाले हैं कीवर्ड स्टफिंग। आपके कीवर्ड, आपके जो URL है उसमें कीवर्ड स्टफिंग आपको नहीं करना है। कीवर्ड स्टफिंग का मतलब क्या होता है कि एक्सेसिव यूज ऑफ कीवर्ड, ये एक ब्लैक हैट टेक्निक है जो हमें यूज नहीं करनी है। आप लोगों को ऑलरेडी पता होगा कि ब्लैक हैट टेक्निक क्या होती है, वाइट हैट टेक्निक क्या होती है, ग्रे हैट टेक्निक क्या होती है। तो आप लोगों को नहीं पता है तो हम लोग इसके ऊपर भी एक टॉपिक लेके आएँगे, वो भी आप समझ लीजिएगा। सो बेसिकली कीवर्ड स्टफिंग ये नहीं करना है, एक्सेसिव यूज ऑफ कीवर्ड, बार बार सेम कीवर्ड नहीं डालना है। सर उसके बाद में कैपिटल लेटर्स, कभी भी हमें हमारी URL में कैपिटल लेटर्स ऐड नहीं करने हैं। सारे जो लेटर्स होंगे सारे स्मॉल लेटर्स होंगे, right, and divided by hyphen. Okay, hyphens versus underscore, underscore use नहीं करना है। हाइफन्स मैंने अभी बताया है, बीच में डैश यूज करनी है। Sir words use in URL, कौन से वर्ड्स यूज करें? जो भी आप लोगों ने कीवर्ड्स निकाले हुए हैं वो। तो सर कीवर्ड्स कितने रैंक हो गए एक URL, पर्टिकुलर URL के ऊपर? तो आप लोगों को इसके लिए ऑन पेज अगर आपने सीखा होगा तो आप लोगों को पता होगा कि एक URL पे आप बहुत सारे कीवर्ड्स रैंक नहीं कर सकते हो। एट टू ट्वेल्व ठीक है, इसके ऊपर एड ऑन मत करो, ये रैंक हो जाता है। परफेक्ट। तो इसी चीज के लिए जो भी आप लोगों ने वर्ड्स यूज किए हुए हैं वो it should be related to the keywords. Okay, then long URL, बहुत लंबी URL आपको नहीं बनानी है। सर क्यों नहीं बनानी है? तो सारे कीवर्ड्स मैं यहाँ पे डाल सकता हूँ, नहीं, आपको एक्सेसिव भी यूज नहीं करना है, एकदम शॉर्ट URL भी नहीं बनानी है। और अभी लॉन्ग जो URL Length मैं बोल रहा हूँ वो क्यों नहीं यूज करनी है? तो आप लोगों को ऑलरेडी पता है, जब इसके बाद में हम लोग ऑफ पेज एक्टिविटीज करते हैं टू गेट द बैकलिंक्स, तो बहुत सारी ऐसी यू नो डायरेक्टरीज होती है, सोशल बुक मार्किंग होती है, जहाँ पे लॉन्ग URLs ये नहीं लेता है, आप वहाँ पे सबमिशन नहीं कर सकते हो। तो जब सबमिशन नहीं करोगे तो बैकलिंक नहीं मिलेगी, बैकलिंक नहीं मिलेगी तो रैंक नहीं होगा। तो इसी चीज के लिए पहले ही आप लोग आपके URL Structure कर लीजिए। Then we talk about shorter URL length. अब ये शॉर्टर URL Length है क्या? तो जैसे कि मैंने डाल दिया Milind More dot in forward slash करके मैंने लिखा for example G L C. Sir what is this? तो जैसे आपको नहीं समझा इट्स जर्मन लैंग्वेज क्लासेस, तो उसी तरीके से गूगल को नहीं समझेगा कि जी एल सी का मतलब जर्मन लैंग्वेज क्लासेस है। तो इसीलिए आपको बहुत सिंपल तरीके से आपका जो कीवर्ड है वो एक अच्छे स्ट्रक्चर से यूज करना है। And this is how the beauty is all about. हम लोग बाकी भी ऑन पेज के लिए बहुत सारे अलग-अलग ट्यूटोरियल लाने वाले हैं। I hope this, this is the you know a simple way of telling you guys कि URL Structure कैसे करते हैं। आप इसे यूज कीजिए and I bet you get the ranking on Google's first page. Thanks for watching the video. Bye bye, take care.